Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए जिस चीज का इंतजार था यानी कि रिलायंस इंडस्ट्रीज के क्वार्टर थ्री के नतीजों का, वो आपके सामने है। 30 लाख लोग रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर में इन्वेस्टेड हैं और वो इंतजार कर रहे थे इस रिजल्ट का, और रिजल्ट आपके सामने। सीधे आपको रिजल्ट की तरफ लेके चलते हैं। आज की डेट में रिलायंस इंडस्ट्रीज में बड़ी गिरावट आपने देखी देखी, लेकिन इस, इसकी वजह से पूरी मार्केट हिल सकती है। कुछ दिन पहले यानी कि चार पांच दिन पहले हमने आपको डिटेल में इस स्टॉक के बारे में बताया था, कैसे ब्रेकआउट आ रहा है, कैसे ब्रेकआउट के बाद पुल बैक आएगा और आज का रिजल्ट क्या कुछ कहता है। रिजल्ट अभी आया है आठ बजे के आसपास और आपके लिए वीडियो बिल्कुल तुरंत अवेलेबल है। रिजल्ट को देखते हैं, फिर बाकी बातें करते रहेंगे। तो रिजल्ट सीधे आपके लिए लेके आ रहा हूं। देखिए यहाँ पे सारी फिगर्स करोड़ में है और किस तरीके से परफॉर्मेंस दी है, क्या रिवेन्यू में गिरावट आई है, क्या प्रॉफिटेबिलिटी में जंप आया है, सारी चीजों को देखते हैं। तो पिछले साल दिसंबर यानी कि प्री कोविड लेवल पे कंपनी का रिवेन्यू जो था वो बहुत ही जबरदस्त यानी कि वन लाख सिक्सटी थाउजेंड करोड़ का था और इस बार रिवेन्यू में बड़ी गिरावट देखने को मिली है वन लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड करोड़, जो कि पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में जंप जरूर है, लेकिन पिछले साल दिसंबर के कंपैरिजन में झटका जरूर लगा। बट कंपनी ने यहां पे अपने एक्सपेंसेस को बचाया है, जिसकी वजह से मुझे ऐसा लगता है कि प्रॉफिटेबिलिटी में असर देखने को मिल सकता है। पिछले साल दिसंबर में one lakh forty five thousand crore का एक्सपेंस था, जो कि इस बार बहुत ही कम। जिस तरीके से रेवेन्यू में आप गिरावट देख पा रहे हो, उस तरीके से एक्सपेंसेस में भी कटौती जरूर हुई है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी और अच्छी बात मुझे लग रही है कि प्रॉफिट में असर जरूर देखने को मिलेगा। लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी 14,962 करोड़ से प्रॉफिट 14,982 करोड़, यानी कि बिफोर टैक्स का जो प्रॉफिट है वो फिक्स है, कोई गिरावट यहां पे नहीं आई है। रिलायंस इंडस्ट्रीज रिवेन्यू गिरा, एक्सपेंसेस में भी कटौती, प्रॉफिट इंटैक्ट जो पिछले साल था वही इस साल भी प्रॉफिट है। प्रॉफिट फॉर द पीरियड यानी कि टैक्सेशन का फायदा यहां पे होता हुआ दिख रहा है, और जिसकी वजह से ये देखिए जरा, जिसकी वजह से मुझे प्रॉफिटेबिलिटी में पॉजिटिविटी दिख रही है। लास्ट ईयर जो कंपनी ने ऑलमोस्ट 2000 करोड़ का टैक्स दिया था, इस कंपोनेंट को देखिए, इस बार वो टैक्स मात्र दो सौ पचानवे करोड़, 295 करोड़ है, जिसकी वजह से कंपनी के प्रॉफिट्स में आप सीधे सीधे देख पा रहे हो 11,841 करोड़ से ये प्रॉफिट बढ़ के 14,894 करोड़, कितना 14,894 करोड़। सीधे सीधे देखिए प्रॉफिट में 3000 करोड़ का जंप आप देख पा रहे हो। मुझे बहुत ही अच्छी बात लगी। रिलायंस इंडस्ट्रीज का प्रॉफिट, रेवेन्यू गिरा और टैक्सेस में भी कटौती और प्रॉफिटेबिलिटी में बहुत ही बेहतरीन जंप आपने देखा तो ये खुशी की बात, रिलायंस ने दिया आपको पॉजिटिव प्रॉफिट। अर्निंग पर शेयर को देख लीजिए आप किस तरीके से अर्निंग पर शेयर यहाँ पे जो 18 के आसपास था वो 20.33 अभी देखने को मिल रहा है। अर्निंग पर शेयर बहुत ही बढ़िया मैं कहूंगा। अर्निंग पर शेयर यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज करेक्शन चल रही थी बहुत टाइम से, 24-2500 के लेवल से कंपनी का जो है स्टॉक नीचे आया 18-1900 के लेवल पे, और ये बहुत ही बढ़िया रिजल्ट। जब भी रिलायंस का रिजल्ट आता है तो हर कोई ये देखता है कि कहां पे रेवेन्यू में गिरावट आई, कहां पे पॉजिटिविटी आई। तो आप सीधे सीधे देख सकते हो oil to chemical, oil and gas segment में आपको डिप जरूर देखने को मिल रहा है। रिटेल में भी इस बार आपको डिप पिछले साल दिसंबर के कंपैरिजन में देखने को मिल रहा है। अगर कोई पॉजिटिविटी है तो डिजिटल सर्विसेज यानी कि JIO वाला काम यहाँ पे जो है पैसा कमा के गया है। ये देखिए डिजिटल सर्विसेज 17,849 करोड़ से जंप होके 23,678 करोड़ में JIO छा गया। यहाँ पे ओवरऑल ये पॉजिटिविटी JIO में आपको देखने को मिल रही है। झटका कहाँ, oil to chemical, oil and gas और रिटेल सेगमेंट में आपको देखने को मिल रहा है। और ओवरऑल अगर आप देखो यहाँ पे डिजिटल सर्विसेज ने क्या किया है, कमाल कर दिया। डिजिटल सर्विस ने 6000 करोड़ से प्रॉफिटेबिलिटी 9000 करोड़ के आसपास, तो अच्छा जंप डिजिटल सर्विसेज में देखने को मिला है। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज के स्टॉक को देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे चल रहा है रिलायंस इंडस्ट्रीज में। और मुझे ये लगा कि यहाँ पे जो प्रॉफिट है वो कहीं ना कहीं यहाँ पे बढ़िया 3000 करोड़ के प्रॉफिट में जंप को आप देखोगे। और रिलायंस इंडस्ट्रीज का स्टॉक जो कि 2050 के आसपास ट्रेड कर रहा है, ये कंपनी इंडिया के अंदर सबसे बड़े मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनी है। 13 लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है और कंपनी अपने नेट डेट फ्री होने की बात करती है। साथ के साथ प्रॉफिट ग्रोथ पिछले तीन साल का एवरेज 13% का है, सेल्स ग्रोथ जबरदस्त है, कोई कमी नहीं है, टॉप की कंपनी है। अब मैं रिलायंस इंडस्ट्रीज के स्टॉक के टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर आपको लेके चलता हूं। जिस चीज का इंतजार था यानी कि जो पिछले दो से तीन महीनों का करेक्शन वो रिजॉल्व हो रहा था, उसकी हम यहाँ पे बात करेंगे। अब आपको डर होगा क्या रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर गिर जाएगा और नीचे जाएगा या कैसा रहेगा, बट फिलहाल मुझे यहाँ पे लग रहा है कि भैया रिलायंस इंडस्ट्रीज में जो करेक्शन आया था, जो रैली थी, अभी दो चार दिन पहले हमने इसके बारे में बात करी थी, इस बड़ी रैली को देखिए आप, कितनी बेहतरीन ये रैली थी, कितना ऑलमोस्ट मतलब आठ सौ रुपये से ये रैली कितने ऑलमोस्ट ये मान के चलिए पैसा आपका तीन गुना हो गया। और उसके बाद इन बिटवीन बहुत सारी छोटे छोटे करेक्शंस आपको मिले और वो फिर से एक बड़ा करेक्शन और उस करेक्शन के रेजोल्यूशन की हम बात कर रहे थे। अब इस पूरे के पूरे लेग को जब आप देखोगे 700-800 से लेके यहां तक, इस लेग में आपको कितने करेक्शंस मिले, हम आपको बहुत बार इस लेवल पे, इस लेवल पे, इस करेक्शन के रेजोल्यूशन पे, इस ब्रेकआउट के लेवल पे, इस ब्रेकआउट के लेवल पे, इस ब्रेकआउट के लेवल पे आपके लिए वीडियो रेगुलर लेके आए। करेक्शन आया और अभी रिसेंटली हम ब्रेकआउट यहाँ पे करेक्शन रेजोल्यूशन के लिए आपका लिए वीडियो लेके आए। भाई स्टॉप लॉस तैयार है और अभी ये फ्लैट ट्रेड कर रहा है, कभी भी इसमें चेंज हो सकता है। अब मैं आपको डेली टाइम फ्रेम पे लेके जाऊंगा तो आप हैरान होने वाले हो।
क्योंकि इस स्टॉक को हम जिस दिन से आपके लिए लेके आए हैं और इस दिन से इसने हमको बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव एक रैली दे दी है। देखिए ये करेक्शन जैसे ही रिजॉल्व हुआ था एक रैली इसने दे दी है 21-20 की, लेकिन हमको इंतजार था ये करेक्शन यहाँ पे बुलिश क्रॉस बनेगा और करेक्शन हमारे सामने आएगा। अब कल की डेट में जैसे रिजल्ट आया है, अगर यहाँ से गैप अप ओपनिंग देखने को मिले तो बहुत ही बढ़िया, क्योंकि करेक्शन आ चुका है। बट बट तैयारी किस चीज की है जरा देखिए। ये जो ब्रेकआउट था, इस ब्रेकआउट को आप देखोगे और ये जो ब्रेकआउट हुआ अब आपके लिए क्या है, ब्रेकआउट के बाद पुल बैक। अगर ये करेक्शन थोड़ा सा मैं कहूंगा और भी नीचे रहती है, कुछ दिन रहती भी है तो भी बढ़िया बात है, क्योंकि जब ये रिजॉल्व यहाँ पे होगी तो आपको मिलेगा मौका। अलग अलग तरीके के मौके आपको मिलते हैं। एक पर्टिकुलर स्टॉक को जब आप देखते हो, उसके चार्ट को समझने लग जाते हो, तो उस स्टॉक में आप दिन दिन के हिसाब से इंट्राडे, मंथली, वीकली, डेली, आप कहोगे यार एक मंथली का सेटअप आपने देखा, मंथली पे एक करेक्शन रिजॉल्व हुआ, अगली इंपल्स जैसे स्टार्ट होती है तो आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज देती है। और उन अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब करने के लिए what you need, you just need a microscope, यानी कि छोटे टाइम फ्रेम पे जाके आपको देखना है, उस माइक्रोस्कोपिक व्यू से आपको देखना है तो आपको आएगा मजा। तो फिलहाल इसको देखिए, समझिए, RELIANCE INDUSTRIES PROFIT तो बढ़िया है, करेक्शन वो भी फ्लैट कंसोलिडेशन आपको देखने को मिल रही है। बेस की फॉर्मेशन की हम बात कर रहे थे, लेकिन याद रखें अगर हम पॉजिटिविटी की सोच रहे हैं तो हमको रिस्क भी तो मैनेज करना है। तो हमारा ये स्टॉप लॉस यहाँ पे अवेलेबल है और ये एरिया एक रेंज, एक स्ट्रिक्ट रेंज के अंदर अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है। जैसे ये रेंज आपको देखने को मिलेगी, जो छोटे टाइम फ्रेम वाले हैं वो ऑलरेडी सवार यहाँ पे हो गए होंगे और अब ये ब्रेकआउट होगा तो बड़ी रैली वापस इन्हीं लेवल्स पे आपको देखने को मिल जाएगा शेयर का प्राइस। और इन लेवल्स पे जब देखने को मिलेगा तो फिर से आप कहोगे हमें इंतजार रहेगा पुल बैक का, हमें इंतजार रहेगा छोटी करेक्शन का, या फिर इंतजार रहेगा कंसोलिडेशन का। तो यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज को हम हर तसल्ली से देख रहे हैं, नजरिए से देख रहे हैं, और हमने यहाँ पे जो रिजल्ट को देखा, रिजल्ट को समझने की कोशिश करी। उसके अलावा अगर आप रिटेल निवेशकों को रिलायंस इंडस्ट्रीज में देखोगे तो आप हैरान हो जाओगे। 30 लाख रिटेल निवेशक यहाँ पे इन्वेस्टेड, यहाँ पे मोर देन 30 लाख मैं कहूंगा, और इनका काउंट जो है वो बढ़ता जा रहा है। और अभी जो पिछले से लेके सितंबर से लेके दिसंबर क्वार्टर में और माल यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज में रिटेल निवेशकों ने खरीदा। इससे पहले 52 करोड़ 50 करोड़ शेयर्स थे, अब ये 52 करोड़ 50 लाख शेयर हो चुके हैं, यानी कि ऑलमोस्ट कितने 2 करोड़ शेयर्स यहाँ पे रिटेल निवेशकों ने और खरीद लिए। म्यूचुअल फंड वालों ने क्या किया दिसंबर के डेटा में जरा देखते हैं। म्यूचुअल फंड वालों ने कुछ काम किया है, मुझे लगता है प्रॉफिट बुकिंग कर रखी है म्यूचुअल फंड वालों ने। ये देखिए जरा भैया, प्रॉफिट बुकिंग जरूरी है तो इन्होंने यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर रखी है, रिटेल निवेशकों को माल चिपका रखा है और यहाँ पे इवन फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों ने भी प्रॉफिट बुकिंग कर रखी है दिसंबर तक के क्वार्टर में। जो करेक्शन आपने देखने को मिली ना आपको, वो जो चौबीस पच्चीस रुपये पच्चीस सौ से लेवल से अठारह उन्नीस सौ के लेवल पे आया, तो उस टाइम पे बड़े निवेशकों ने प्रॉफिट बुकिंग कर रखी है। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और हमेशा अपनी थीसिस बनाए मार्केट में, अपनी सोच बनाए, लर्निंग को प्रायोरिटी पर रखें, रिस्क मैनेजमेंट को टॉप प्रायोरिटी दें। वीडियो को शेयर कीजिए and thank you, thank you for watching the video.